आज का गुरु मंत्र, बलवान कौन है? इतने बड़े हाथी को छोटी सी चींटी मार देती है, मार गिराती है। छोटा सा दीपक अंधेरे का सीना चीर देता है। तूफानों में बड़े बड़े वृक्ष टूट कर गिर जाते हैं। आप सोचिए कि क्या चींटी हाथी के बराबर है? क्या दीपक का आकार अंधेरे से बड़ा होता है? क्या तूफान उन टूटने वाले बड़े बड़े वृक्षों से बड़ा होता है? जी नहीं, ऐसा नहीं है। यह सब उनसे छोटे होते हैं, किंतु बलवान बूढ़े आदमी को भले ही आप तोते की भांति पढ़ाते रहो, मगर वह ना तो पढ़ सकता है और ना ही बुराई को छोड़ सकता है। और हर प्राणी का अपना अपना स्वभाव होता है जो कभी नहीं बदल सकता। अगर आपके अंदर अच्छाई है तो कोई व्यक्ति कितना भी प्रयास कर ले अच्छाई नहीं बदलेगी। और अगर मन से आप बुरे हैं, आप दिल से बुरे हैं, तो कोई व्यक्ति कितना भी प्रयास कर ले आपके अंदर से बुराई को नहीं मिटा पाएगा। तो नमस्कार मित्रों, मैं हूं पुरुषोत्तम और आप देख रहे हैं सिंह कन्या स्पेशल। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं पूरे विस्तार से I नाम वालों की साल 2020 के बारे में। तो वीडियो को आप पूरा देखें, स्किप कहीं भी ना करें, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपके लिए इस वर्ष का उपाय भी है, जिस उपाय को फॉलो करके साल 2020 को आप बेहतर बना सकते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, साल 2020 I नाम वालों के लिए बेहतर रहने वाला है, अच्छा रहने वाला है। इस वर्ष में आप नई नई उपलब्धि और नई नई सफलता हासिल करने वाले हैं। आपका जो लक्ष्य होगा उस लक्ष्य की भी आप पूर्ति करने वाले हैं। लेकिन मई के लगभग दूसरे वीक के मध्य तक का समय आपके लिए शुभ रहने वाला है। लेकिन उसके पश्चात पहले शनि और उसके बाद गुरु क्रमशः 11 और 14 मई को वक्री हो रहे हैं। शनि और गुरु की चाल उल्टी होने से इस अवधि में आपको दिक्कतें आएंगी और फिर आप परेशानियों में घिर जाएंगे। आपका सारा काम धीरे हो जाएगा, आपको भाग्य का साथ नहीं मिलेगा, आप जो करना चाहेंगे वो आप सही से नहीं कर पाएंगे। इस अवधि में आपके ऊपर दिक्कतों का पहाड़ टूट पड़ेगा। तो अब आगे बढ़ते हैं।
तो सबसे पहला है आपका शिक्षा।
दोस्तों, I नाम वालों के अनुसार 2020 में विद्यार्थियों के लिए नई नई और अच्छी अच्छी सौगातें लेकर आने वाला है।
हालांकि बीच में अनेकों अवसर ऐसे भी आएंगे जब उनका मन अपने शिक्षा के प्रति मोह भंग होता रहेगा और पढ़ाई में एकाग्रता में कमी आएगी, लेकिन इस सब के बावजूद भी यह साल शिक्षा के लिहाज से आपके करियर का अच्छा वर्ष साबित हो सकता है। मार्च से लेकर जून तक का समय, उसके बाद नवंबर से दिसंबर का महीना पढ़ाई के लिहाज से बेहतर रहेगा और इस अवधि में आपके पढ़ाई लिखाई में जो बाधा आ रहा हो वो बाधा दूर हो जाएगा और आप किसी अच्छी जगह जाकर पढ़ाई लिखाई भी कर सकते हैं, शिक्षा प्राप्त कर पाएंगे। इसके अलावा किसी अच्छे जगह पर जाकर भी अगर आपकी पढ़ने की इच्छा हो, आप चाहते हो कि आप घर से बाहर कहीं दूर जाकर किसी अच्छे कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करें, तो आपकी ये इच्छा भी इस वर्ष में पूरी हो सकती है। लेकिन बृहस्पति मकर राशि के होंगे और इस वजह से आपको चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा और अगर उन चुनौतियों से आप लड़ पाते हैं, उसका सामना आप कर पाते हैं, आप तभी आगे बढ़ पाएंगे। और अगर मुश्किलों से आप भाग जाते हैं, पीछा छुड़ा लेते हैं, फिर आपको दिक्कतें ज़्यादा आएगी। साल का शुरुआत और अगस्त का महीना विशेष रूप से आपके लिए बेहतर होगा और आपको पढ़ाई लिखाई में ये महीना कुछ ज़्यादा ही सपोर्ट करने वाला है। इस वर्ष में अगर जॉब के लिए आप पढ़ाई लिखाई कर रहे हो तो वो भी आपका बेहतर होगा। आप परिश्रम करते रहे, सफलता मिलेगी।
दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इसे आप लाइक कर दें और साथ में सब्सक्राइब भी कर लें और घंटे को ऑल पे ऑन कर दें और वीडियो को पूरा देखने के बाद आप हर जगह फैला दें, शेयर कर दें, ताकि आपके साथ साथ बाकी लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके और अपने 2020 को बेहतर कर सके। तो अब है आपका आर्थिक जीवन। दोस्तों, साल 2020 के शुरुआती महीनों में आपकी आर्थिक जीवन अच्छी रहेगी और इस बीच आपकी योजनाएं भी फलीभूत होंगी। कामकाज से आमदनी में वृद्धि होगी। हालांकि उच्च शिक्षा हेतु धन खर्च होने की संभावना इस अवधि में रहने वाली है। परिवार में धन के मामले में आप सावधानी बरतें, अन्यथा इस अवधि में आपको धन की हानि आपके परिवार में हो सकती है।
अगर मार्च में आप शेयर बाजार में निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो उस अवधि में आप हड़बड़ी ना करें, क्योंकि मार्च के महीने में निवेश के लिहाज से आपका टाइम सामान्य है, वो ना ज़्यादा बेहतर है ना ज़्यादा खराब है। इसलिए जल्दीबाजी में आप निवेश ना करें, सारी बातें सोचने विचारने के बाद ही कोई फैसला करें, वो बेहतर रहेगा आपके लिए। इस साल के मध्य में आपको पैतृक संपत्ति से फायदा होगा और पैतृक संपत्ति आपको मिलेगी। सितंबर में आपकी सैलरी में बढ़ोतरी यानी कि वृद्धि हो सकती है। अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो निवेश करने से पहले किसी एक्सपर्ट से आप मिल लें, उनसे आप सलाह मशवरा कर लें और उनके अनुभव के अकॉर्डिंग आप काम करें तो आपको फ़ायदा अवश्य मिलेगा। इस वर्ष में आपको भौतिक सुख सुविधाओं को जुटाने में थोड़ा बहुत धन खर्च करना पड़ेगा, लेकिन इससे आपको लॉस या हानि ज़्यादा नहीं होगा और धन के मामले में आप ज़्यादा कमज़ोर भी नहीं होने वाले हैं। इस वर्ष में अगर आपके पास कोई व्यक्ति कर्ज के लिए आता है, कर्जा लेने के लिए आता है, तो आप कर्ज दे सकते हैं, परंतु एक बात का ध्यान रखें कि पहले आप पेपर बना लें और पेपर पर लिखवाने के बाद ही आप पैसे दें, नहीं तो हो सकता है आपका पैसा डूब जाए या पैसा आपका लंबे समय के लिए वहां रुक जाए। इस बात को ध्यान में रखने के बाद ही आप कुछ करें तो बेहतर रहेगा आपके लिए। अब है आपका करियर। दोस्तों, साल 2020 के अनुसार इस वर्ष में दशम शनि आठवें घर में स्थित होने के कारण आपका करियर कुछ संघर्ष में रहेगा और सफलता आपको जल्दी नहीं मिलने वाली है। अगर करियर में आप आगे बढ़ते हैं तो आपको सकारात्मक से ज़्यादा नकारात्मक परिणामों का सामना करना पड़ेगा। अगर पढ़ाई लिखाई में या अपने करियर में आप लापरवाही थोड़ा भी करते हो तो सफलता मिलना आपको बहुत मुश्किल हो सकता है। वैसे अचानक से होने वाली पदोन्नति भी इस वर्ष में आपके लाइफ में आएगी। कभी-कभी ऐसा मौका रहेगा कि अचानक से आपके पद में वृद्धि हो जाए या फिर आपके सैलरी में वृद्धि हो जाए, तो ये आपके करियर को आगे भी बढ़ाएगा परंतु दिक्कत भी देगा। जो लोग इस वर्ष में कोई भी कार्य नहीं करेंगे, मेहनत से पीछे भागेंगे, सफलता उन्हें बहुत ही मुश्किल से मिलेगी। दोस्तों, अगर आपका कारोबार मेडिकल यानी कि दवाई के लाइन में है, केमिकल का काम करते हो आप, या फिर फूड का व्यापार है आपका, आप खाने पीने का व्यापार करते हो, और अगर आप प्रॉपर्टी का व्यापार करते हो, प्रॉपर्टी में आप काम करते हो, तो ये 3-4 चीज़ है जो 2020 में आपके लिए बेहतर रहेगा। और अगर इस लाइन में आप काम करते हो तो सफलता भी आपको अवश्य मिलेगी, इस बात को आप ध्यान में रख सकते हैं। और एक बात और, अगर 2020 में आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो जनवरी से लेकर 25 मार्च का समय आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। अगर इस अवधि में आप नए काम की शुरुआत करते हैं तो सफलता आपको अवश्य मिलेगी। और अगर इस अवधि को छोड़कर किसी और समय में आप कार्य शुरू करते हैं तो सफलता आपको उतनी नहीं मिलेगी जितना आप चाहते होंगे। तो अब है आपका उपाय। दोस्तों, उपाय ये है कि इस वर्ष में शुक्रवार के दिन आप 11 साल से छोटी कन्याओं को भोजन कराएं। भोजन में उन्हें आप मिठाई, वो भी उजला वाला बतासा और चावल का खीर खिलाएं। और ये खिलाने के बाद उनके पैर को छूकर उनसे आप आशीर्वाद प्राप्त कर लें।
इस उपाय को फॉलो करने के बाद वर्ष 2020 में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका हर एक दिन बेहतर बीतेगा। तो मिलते हैं फिर, राधे राधे, हरे कृष्णा।